अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे मैं मॉनिका रावत आपका स्वागत करती हूँ आज हम क्लास 11 का जो आपका सब्जिक्ट है फिजिक्स उसकी ओलाप की क्लास को पॉंटिन्यू करें तो बच्छो आज जो हमरे एक्सपरिमेंट है वो है बीम बैलेंस ठीक है आज हम इसकी थियोरी और प्रसीजर को डिस्क्स करेंगे तो बच्छो अब हम चलते हैं अपने स्क्रीन की हो बच्छो आब हम बात करते हैं ठीक है जो देश है वो यह है कि हम जो है मास को fine करेंगे यानि जो दरविमान है उसे निकालेंगे sensibility method से जिसमें हम beam balance का यूज करें अब हम बात करते हैं इसकी थियोरी की थियोरी में की बात करेंगे the beam balance is a device used for the determination of the mass of a body under gravitation यानि जो beam balance है वो एक ऐसा device होता है एक ऐसा यंद्र है जिसका use जिसका उपियोग वस्तु की द्रव्यमान को निकालने में किया जाता है basically कोई वस्तु gravitational pull पे है उस वस्तु का द्रव्यमान निकालने के लिए ही हम beam balance का उपियोग करते है अब यहां पर आपको दिखाई दे रहा होगा यह क्या है beam balance है ठीक है beam balance है जिसे हमने case के अंदर रखा है अब अगर हम beam balance की बात करें इट कंसिस्ट ओफ beam supported at the center of and a knife edge resting on a supporting support moving inside a vertical pillar यानि अगर हम बात करें beam balance की तो beam balance क्या होता है basically आपका जो तराजू होता है उसी तरीके का होता है इसके बीच में एक agate knife होती है यहां पर एक agate knife होती है चुकि rest की position में होती है ठीक है the beam carries a light pointer which moves over a scale यहां पर एक pointer होता है जो कि scale पर move करता है scale में क्या करता है गती करता है these are two stir up at the end of the beam which carries two scale pans of equal masses along the adjusting अब यहां पर क्या होता है यहां पर दो stir up stir ups होते हैं इसके जो end होते हैं वहां पर और इन में क्या लिखा रखे होते हैं अब इनको जो है हम adjust करते हैं these can be adjusted to make pointer oscillate within the scale when the balance is raised अब यह जो pointer है इसका उप्योग करके हम क्या करते हैं हम देखते हैं कि हमारी बस तो balanced है या नहीं ठीक है the balance is mounted on a platform provided with three leveling screw which make the pillar vertical अब अगर हम बात करें balance की तो balance कहां होता है एक three leveling screw का balance होता है और यह क्या करता है यह vertical pillars पे अटेश होता है there is a plump line which shows whether the pillar is vertical or not यहां पर एक plump line होती है जो यह दर्शाती है कि pillar जो है वो सीधा है या नहीं the balance is enclosed in a glass case in order to avoid disturbance due to air अब यह जो आपका पूरा आपका जो यह तराजू यह आपका जो बीम balance होता है basically इसको एक जो है glass के case में रखा जाता है ताकि इसमें हवा न लगे और हवा इसको disturb न करें correct mass of the body using beam balance यानि अब हम बात करेंगे की beam balance के माध्यम से जो है सही mass हम किस तरीके से निकालेंगे m बराबर w plus r minus r naught s ठीक है तो हम बराबर होता है w plus r minus r naught s होता है w जो है mass in the pan w क्या है pan में जो mass है वो r naught है zero resting point ठीक है resting point resting point with the body counter poised with weight r क्या है आपका resting point body का जो की weight के साथ है s क्या है sensibility of the balance these sensibility as the weight required to shift the resting point of by one division is calculated from the equation अब जो resting point है उसको हम या जो sensibility है उसको हम कैसे से निकालते है s बराबर 0.01 upon r naught minus r r1 क्या है resting point with 10 mg with right pan यह आपका formula है sensibility निकालने अब हम बात करते हैं learning outcomes की तो इसके माधियम से क्या होगा student able to know the working principle of beam balance या बच्चों को यह पता चलेगा कि beam balance कि तरीके से कारे करता है student learn about the sensibility of beam balance यानि बच्चे जो है beam balance की sensibility को समझ पाएंगे उसे याद करेंगे उसे समझ पाएंगे तो यह आपकी theory हो गई है आप इसे note करेंगे अब इसे note करेंगे अब हम चलते हैं प्रसीजर की और दसे पहले हम बात करेंगे material required यानि सामगरी की आवशक्ता है यानि किसके सामगरी की आवशक्ता होगी पहला है दूसरा है box of weight यानि weight का जो बॉक्स होता है और rectangular wooden box एक जो है rectangular आताकार जो है लकली का box ब्लॉक पैंडूलम बॉप और पैंडूलम बॉप यानि जो है आपका जो लोलक होता है पैंडूलम होता है उसके आवशक्ता होगी अब हम प्रसीजर की बात करते हैं जो है जो है जो है बैलेंस को हम क्या करते हैं उसको इस तरीके से अज़स्ट किया जाता है ताकि आपका जो है अगर जो पॉइंटर है वो ऑसलेट नहीं करता है इसी भी साइट में तो क्या किया जाता है नट को सुटेवली जो है उसे अज़स्ट किया जाता है क्या करते हैं और जो पॉइंटर है उसे वो ऑसलेट करने लग जाता है 3 और 5 successive readings they are to the left and to the right on the scale against which the pointer turns back during oscillation attack तीन आगी की जो है successive reading reading लेडी पड़ती है और दो पीछे ठीक है इस तरीके से लिए लेना पड़ता है these readings are called tuning points इनको हम क्या कहते है tuning point कहते है the average running point on the left and the average running point on the right are separately calculated left and right में जो हमारे turning point है और अलग अलग तरीके से calculate करेंगे the mean of these averages gives the zero resting point इनका जो mean होगा वो zero resting point देंगा y का y1 plus y2 upon 2 कमारा आर नोट जाएगा x plus y to find the sensitivity of the balance निया हम balance के sensitivity निकालेंगे for finding the sensitivity 10 mg weight is placed on the right fan and the resting point r1 is determined as so हम क्या करेंगे sensitivity को निकालने के लिए हम क्या करेंगे 10 mg का weight है उसी right fan में रखेंगे और resting point जो r1 है उसको हम निकालेंगे then the sensibility s is calculated using the equation 2 फिर हम दूसरी equation का use करके हम sensibility निकालेंगे explain in the theory lab now let's find out the mass of the body m अब हम क्या करेंगे body का mass निकालेंगे जोकि m है the balance is arrested by turning of handle the balance is arrested by turning the handle the given body is placed on in the left pan and it is countered balanced by the known mass w on the right यारी हम क्या करेंगे हम एक balance लेंगे ठीक है अब हमाल पस body है उसके left pan में है हम एक दी कही body को रख देंगे इसे हम जो है w weight लेंगे या मास्टे से हम बोलेंगे the resting point r is the remaining resting point the correct mass of the body can be calculated using the equation term जो है correct mass को निकाल सकते हैं बहली equation पर यूज करके explain in the theory tab जैसे कि हमारा theory tab में बताया है the pointer of the beam balance always rest near the pan having less यानि जो pointer है beam balance का उसे हमेशा महार रखा जाता है जहां पर term weight होता है उसी की तरफ को rest हो ठीक है तो आप इसे हम note करेंगे ठीक है उसे पहले हम material required note अब आप procedure note करेंगे फिर हम यहां पर sensibility निकालेंगे sensibility ठीक है आप इसे note करेंगे अब हम चलते हैं simulator की और ठीक है simulator में आपके सरीके से experiment को perform करेंगे यह आज हम discuss करेंगे for sensibility checking यानि हम sensibility check करेंगे raise the knob knob को आप raise करेंगे note 3 consecutive turning points 3 at left and 2 at right यानि आप 3 consecutive turning points note करेंगे 3 left में और 2 right में arrest the knob knob को arrest कर देंगे click on open door open door पे click करेंगे place 10 mg in the right pan of the balance 10 mg जो है right pan में रख देंगे click on close door button इसमें click करेंगे now raise the knob knob को raise करेंगे note 3 consecutive turning point 3 at left and 2 at right तुर क्या करेंगे 3 consecutive turning point note करेंगे 3 left में और 2 right after sensibility calculation पहले sensibility आप निकालेंगे आप इसके बाद calculation जो करेंगे उसको हम रिस click on the open door button open door button में हम click करेंगे click on 10 mg to remove it from the balance फिर क्या करेंगे 10 mg पे हम click करेंगे ताकि हम balance को remove करेंगे select an object by a single click on bob wooden block फिर हम क्या करेंगे object है उसके click करेंगे wooden block यह wooden block यह bob है उसके click करेंगे the object would counter balanced by selecting weights given on a single click object को हम counter balance करेंगे और इसमें weight को select करेंगे click on close door button close door button में click करेंगे release the knob to note the turning point as before फिर हम क्या करेंगे knob को turn करेंगे और फिर knob को जो knob है उसे release करेंगे और turning point में note करेंगे repeat the steps for adding more weights or reduce weights to counter poise the weight in the left pan फिर आप करेंगे step को फिर से दोर आएंगे फिर आप दुबारे से measure करेंगे click on show result button to view the result show result button में click करेंगे और फिर result देखेंगे reset button is also provided to reset the entire simulator simulation तो एक reset button हम click करेंगे ताकि हमारे पास पूरा simulator इसे हम कर से दो the pointer of the beam balance always rest near the pan having lesser weight जो beam balance है उसके point करेंगे rest पे pan के पास कम weight को measure कर से अब आप इसे note करेंगे simulation procedures चलिए अब हम बात करते है observation की observation की अगर हम observation की बात करें observation में जो है to find the weight of the body हम body का weight निकालेंगे तो हम इस तरीके से table बनाएंगे पहले column में loads in pan यानि pan में कितना कितना load है left में right में turning point left और right का turning point mean turning point लिखेंगे और resting point तो आप यहाँ पर जो भी turning point आएंगे वह आप लिखेंगे mean turning point लिखेंगे left right का और resting point आप निकालेंगे next है calculation sensibility equals to g upon dv ठीक हम पर sensibility आप निकालेंगे उसे लिखेंगे correct mass of the body यहाँ पर लिखेंगे और फिर result the mass of the body is dash gauge यह आपका procedure हो गया है complete अब हम चलते हैं animation तो अब हम animation के माधियम से यह जानेंगे कि आप इस experiment को कि इस थरीके से perform करेंगे beam balance beam balance arrangement sensibility method the balance is gently released five successive turning points starting from the left are taken the average of turning points on left and right are calculated separately then the average of left and right gives the value of the zero resting point RO of the balance open the weight box and take the weight of 10 mg open the door and place it in the right pan and close the globe then the balance is released gently the resting point R1 is found as before open the door and place the given bog in the left pan a suitable weight of 20 grams is placed in the right pan then close the door and release the balance we have to notice that the weight is more than the object then arrest the balance again and open the door and wait place the weight of 10 grams now close the door again and release the balance the pointer points to the left again change the weight now place the 5 gram release the balance the pointer stands in the right then we place the 2 gram and oscillate the balance again the pointer stands in the right then we place another 2 gram weight oscillate the balance now it begins to oscillate but it's not equal then we put 500 mg into the right pan and oscillate again it is found that the oscillation is not equal then put 200 mg in the pan and oscillate again the oscillation is not equal put 200 mg in the pan and oscillate the balance again the oscillation is not equal put 20 mg in the pan and oscillate the balance now it oscillates equally take the readings for 5 successive turning points and find the resting point it's not equal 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 if you see it किसी किस तरीके से आप रियर लाब में परफॉंगें, एक है? बीम बालेंस बीम बालेंस is a wave instrument which helps in measuring the gravitational mass of an object that makes use of principle of moments. Principle The correct mass of the body using the beam balance is equal to W plus R minus R0 into S where W is the mass in the pan, R0 is the zero resting point, R is the resting point with the body counter poised with weight W, S is the sensibility of the balance. the sensibility s is the weight required to shift the resting point of the balance by one division it is calculated from the equation s can be equal to 0.01 divided by r0 minus r1 where r1 is the resting point with 10 milligrams in the right fan materials required a beam balance box of weights a rectangular wooden block or pendulum ball procedure to find the sensibility of the beam balance the balance is released and the pointer is allowed to oscillate freely three consecutive readings three to left and two to right on the scale against which the pointer oscillates back and forth are taken these readings are called turning points the average turning point on the left and right are separately calculated mean of those averages gives the zero resting point r0 now open the door of the balance place 10mg in the right fan and shut the door so that air current should not disturb the oscillations the resting point r1 is determined as before the sensibility s of the apparatus can be calculated using the relation s is equal to 0.01 divided by r0 minus r1 grams per division to find the gravitational mass of the given object the object whose mass is to be determined is placed in the left pan place standard weights in the right pan from the weight box with the help of forceps raise the norm of the balance to view the position of the pointer the pointer will rest near the pan having less weight and will remove the weight accordingly to get equal oscillations in both sides the left and right turning points are noted and the resting point r is calculated as before add all the weight in the right time to get the gravitational mass w of the body the current mass of the bob can be calculated using the relation m is equal to w plus r minus r0 into s applications beam balances are used for precision mass measurement they are used by goldsmith scientists and researchers so mucha aasha aya ki aaj haj humne joe video dhekha hapko samaj me aagay hoongi abh hum chalte simulator ki or to jaisi ya simulator we click karengi to aapka kuchh is sariqe se hapere interface aaj jayega hap dhek saktay hapere aapke paas likha hai open door open door close door so ya aapka door open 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 यहां पर वेट साइड़ेड शो रिजल्ट पर जाएंगी तो आपका रिजल्ट यहां पर शो होगा तो यहां पर यहां पर आपको दिखाएंगी तो यह जो है यह बेस्कली आपके आपके की बालंस है उसका measurement यहाँ पर आपका दिया गया है अब ऐसे करें यह release होगा और फिर यह आपका weight यहाँ पर आपका आजाए तो result में यहाँ पर आपके weight आजाएगा तरीके से आपको यह experiment करना है अलग-अलग weights के साथ कि आप reset करके फिर दुबारे से से कर सकते तरीके से आपका आजाएगा तरीके से आपका यह experiment होगा एक हम perform कर लेते हैं फिर आप इसी तरीके से कीजिए उपन दोर में करें पॉब रखा पेट रखेंगे आप 100 close कर देंगे दोर नीचे आएंगे आप जैसे क्लिक करेंगे तो यह आपको दिखाएगा इधर आजाए लेफ्ट में आ रहा है यानि यह क्या हो गया आपका भारी हो गया पर यह भारी हो गया यह हलका है आपको और वेट रखना पड़ेगा आप फिर से से खोलेंगे उपन दोर उपन दोर पे क्लिक करेंगे और वेट रखना देंगे क्लोस कर देंगे डोर फिर से क्लिक करेंगे फिर आपको धरी जा रहा है यानि आपका भारी है यह भी हलका है क्लिक करेंगे वेट आपको 81.41 आगे इसे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं तो इस तरीके से आपको यह एक्सपरिमेंट पॉर्फॉर्म। तो बच्छो आज हमने bean balance rate कि चाहिए हे, वो ओको यह एक्सपरिमेंट को पुरूर्स MARKET कर लिए है है, आज के लिए इस अग्ले को इक्सपरिमेंट पूरूर्स अगले को दिश्टत करेंगे, अगर आपको कोई नार में a TsogК तो ने मिलते हैं एक सेशन में, सब दिक के लिए thank you and have a nice